बिस्मिले रवार नहीं, वेलकम होगे आप सभी के अनधर वीडियो में, तो आज के इस लेक्चर में हम लोग सीखेंगे TikTok मार्केटिंग, हमने TikTok को कैसे यूज करना है मार्केटिंग करने के लिए, फरक नहीं पड़ता आप किस मुलक में बैठे हो, पाक्सान से बैठे कर आप आप लोग ओवर और वर्ड़ वाइड किसी भी मुलक में मार्केटिंग करके अपनी अर्निंग कर सकते हो, आगे चल के आपको मैं सारी चीज़े प्रेक्टिकली करके सिखाने वाला हूँ, या आप लोग किसी भी मुलक में बैठे हो, तो आपने कैसे काम करना है TikTok को कैसे तक जुड़े रहना है, सारी स्ट्रेजी में आपके साथ शेर करने वाला हूँ, TikTok मार्केटिंग की आज, वीडियो को अब ही लाइक नहीं किया तो यार क्या करें वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर नहीं हो, पहली बार टफक पड़े हो, तो चैनल को सब्सक्राइब कर द बाई आपका step by step लेके चल रहा है कि आपने international market में काम कैसे करना है, फिर time wasting करते हैं, जल्ली से वीडियो स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले हम लोग कुछ requirements discuss कर लेते हैं कि कौन कौन सी चीज़े required हैं, अगर हम लोग ने international market में marketing करनी है TikTok के थूँ, अच्छा, पहले नमर पे आ आपके पास दो चीज़े required है, पहले नमबर पे आपके पास एक phone number होना चाहिए, जिस मुलक में आप लोग account खो रहे हो, मान के चलते हैं, आप लोग UK में अपना TikTok एजिंसी account बनाना चाहरे हो, तो आपके पास UK का number होना चाहिए, Canada में बनाना चाहरे हो, तो Canada का number होना वो आपसे मांगेगे, number, address, थोड़ी बहुत information मांगते हैं, वो easily account बन जाता है, अगर आप लोग already उन मुलकों में बैठे हो, मान के चलते हैं, आप जो मेरी वीडियो देखे हो, आप UK में बैठे हो, और आप अपना account खुद बनाना चाहरे हो, तो then आप easily बना सकते हो, किसी क तो कोई पैसा देने के आपको जोड़ नहीं है, हाँ, उन लोगों के लिए bad news है, जैसे के हम पाकिसान में बैठे हैं, तो then हम नहीं बना सकते, अब मान की चलो मैं पाकिसान में बैठा हूँ, मैं काम करना चाहरा हूँ, दुबई में, या मैं काम करना चाहरा हूँ, UK में, तो then मैं क्या करूँगा, पहली बात तो मेरे पास ना दो UK का नंबर है, ना ही मेरे पास address है, मैं account कैसे create करूँगा, पहली possibility यह है कि आपको कोई दो, सिश्यदार, जाने वाला, कोई ऐसा बंदा होगा, आप उससे create कर वालो, पहले तो मैं आपको यह recommend करूँगा, आप उस country में business करो, जिदर आपको easily चीज़े available है, जैसे लेट से आपका UAE में है, दुबई में कोई जाने वाला है, हर बंदे का यार कोई ना कोई निकल आता है, तो उससे आप लोग account create कर वालो, टिक टोक agency का उन सिंपल से, नाम, address वगारा, नंबर, थोड़ी बहुत information लगेगी उस लेकिन वो आपके पास ही रहता है, आप उसके आगे use करके marketing कर सकते हो, लेकिन account आपको free में ही मिलेगा, तो यह मैंने आपको एक solution बता दिया, पाकिस्तानियों के लिए, पहला solution हो गया, कोई बैठा है, उससे बनवालो, अदर्वाइस कोई नहीं बैठा, तो इन दोनों platform से जो मैंने आपको बताए है, आप account करीड करवा सकते हो, अच्छा requirements आपको गिलियर होगी है, requirement में सिर्फ आपको tik-tok agency count चाहिए, और कुछ नहीं चाहिए marketing करने के लिए, अब बढ़ते हैं अपनी laptop screen की तरफ, और उदर में आपको सारी चीज़े practically सिखाता हूँ, सबसे पहले तो आप लोगों ने इस website पर आजाना है, tik-tok.com slash business पर या आप simple से google पर लिख सकते हो, ads.tiktok.com, ये website है, आप लोगों ने simple से इसको open करना है, तो आप इधर ही आओगे, अब इधर लिखा हुआ है, attract your customers with tik-tok ads, नीचे get started लिखा, एक आपको बटन शो हो रहा है इधर, आपने इसके उपर क्लिक कर लेना है, account create करने का मैं आपको तरीका बता रहा हूँ, tik-tok ad account, tik-tok agency account, जिसको हम बोल रहे हैं, जिस पर आपने अपनी ad अगरा run करनी है, अब इधर sign up का page खूल गया है, इधर आपने अपनी email देनी है, password देना है, by clicking इस पर क्लिक करोग करते हैं, वैसे ही simple है, कोई rocket science नहीं है, आपने इधर sign up करके अपना account जो है, वो create कर लेना है, आप खूद कर सकते हो, किसी को कोई पैसा देनी की जूरत नहीं है, अच्छा, ये एक तरीका है, second तरीका ये भी है, कि आप Google पर आग लिखो, tik-tok agency account, पहले ये sponsor इसको हटा दो ये जो पहली website आ रही है, TikTok ads manager create and manage ad campaign, इसके उपर आप लोगने open कर लेना, इस website को, next दुबारा से आपके सामने वो ही website खूल जागी, TikTok ads manager की, वो ही TikTok for business वाली, आपने इधर भी get started पे click करना है, और आपके सामने again से वो ही firm sign up वाला खूल जागा, अब ये login करने को बोल रहे हम करेंगे sign up now, क्योंकि हमने अपना account अभी नहीं बनाया हुआ, तो sign up पे जा के अपने email, password, number, address वगरा दो, आपका account जाए है, वो create होजएगा, अब बाते हैं आप पाकिसानियों की तरफ, जिनका कोई अगर दो सिस्दार जाने वाला अगर बाहिर है, तो वो तो बनवा लें अगर जिनका नहीं है, तो वो क्या करेंगे, आपने इधर आना है, पहली ये website, megadigital.ai, ये official website है, आप लोग को निचे description में मैं link provide कर दूँगा, आपने इधर आना है, इधर आके आप लोग ने account या अपना ले लेना है, ये TikTok के official partners हैं, आप लोग आंखे बन करके इन पे trust कर सकते हो, अच्छा, अगर किसी बंदे को trust issues हो रहे हैं कि भाई, मेरा hundred dollar का deposit है, ये कही company लेके बागना जाए, इस तरह कोई मसला ना बंजे, आपके सामने screen पर मेरा Instagram ID शो हो रही होगी, आप मुझे Instagram पे DM करके बोल सकते हो, कि Osama भाई, मुझे TikTok agency account लेना है, आप मुझे account open कर वाद हो, तो मैं उसके कुछ service charges लेता हूँ, 5000 मेरी fees है, आप लोग पहले वो pay करोगे, then मैं आपको अपना WhatsApp नमबर share करूँगा, और आपको WhatsApp पे ले जाके आपका account जाया, वो बनवा के खुद दूँगा personally, तो आप अगर account मेरे through लेना चाहरे हो, तो आप Instagram पे मेरे साथ contact कर सकते हो, अच्छा, दूसरी website यह वो ecomedy media की है, यह भी TikTok के official partners है, आप इनके साथ भी काम कर सकते हो, बहुत trusted है, आप इन दोनों में से जिसके साथ भी जाना चाहो, आप जा सकते हो, अच्छा, यह चीज़ होगी, अकाउन बनाने का तरीका समझ लगी है, अब हम लोग अपन add account में आपको login करके दखा देता हूँ, मेरे पास already UAE दुभई का एक add account पढ़ा हुआ है, जो के मैंने recently ही बनवाया है, यह आप लोग add account देशे हो, इसमें हमारा balance भी पढ़ा हुआ है, almost 30 दरहम इसमें पढ़े हुए है, और यह आपको account का मैं थोड़ा सा overview कर वा देता account बना लोगे तो आपको किस तरीके से शोगा और आपने कौन कौन सी settings करनी है, और आगे चलकर campaign को run कैसे करना है, वो भी मैं आपको बताऊंगा, बस आप लोग ने साथ मेरे जुड़े रहना है, सही है ना, अब यह account का dashboard है, इधर आपको सारे के सारा आपका balance और कितनी आप campaign run करोगे, वो सारी की सारी इधर show होने वाली है, जैसे आप Facebook पे campaign run करते हो ना, वैसे ही TikTok पे भी आप सेम करते हो, इधर आप create पे जाके अपनी campaign run करोगे, add run करोगे, समय लग रही है, उसके बाद tools में आओगे, तो इधर कफ़ आपको tools देकर को मिलेंगे, आगे चलकर यह पी मैं आपको बताऊंगा कि इनका क्या काम है, analytics है, इधर आपको सारा के सारा आपके store का, आपके इस add account का analytics show होगा, अब पहले नमबर पे इस account के आपने चोटी सी setting कर लेनी, वो आपको समझा देता हूँ, आप जब account इस तरी के से dashboard पे आजाओगे न, account बना लोगे, आपन आपने इधर टिक टोक अकाउंट चो रहना है, इधर link टिक टोक अकाउंट पे उपर क्लिक करना है, और आपने एक अधर टिक टोक की ID बना लेनी है, जो normal अपने टिक टोक ID नी होती, जिसमें हम वीडियो और पब्लिश करते हैं, वो आप लोग ने एक बना के अपने brand name के स आपसे बना लेनी है, और उसको इधर से आपने link टिक टोक अकाउंट पे जैसे क्लिक करोगे ना, तो ये आपको login करने को बोलेगा, अभी मैं आपको ये show भी करवा देता हूँ, आपने अपना username, password लगा के अपना अकाउंट को login कर लेना है, तो वो इसके साथ connect हो जाएगा बहुत simple सा step है, उसके बाद आप लोग ने कुछ भी नहीं करना, अब एक चीज़ ओर है वो होते हैं, टिक टोक के pixels, अच्छा पहले नमर पे तो ये समझे लो के टिक टोक पिक्जल हम बना क्यों रहे हैं और इसका काम क्या है, टिक टोक पिक्जल का काम ये होता है कि आपकी activity को track करना, पिक्जल का काम होता है, अच्छा इसका फाइदा ये होता है आपको, कि जैसे जैसे आपका पिक्जल मिचूर होता जाता है, उसके पास data आ जाता है ना काफी ज़दा, आप जब बार बार campaign run करोगे अपने पिक्जल को use करके, तो उसके पास data collect होता रहेगा, तो इधर आपको events का option मिलेगा, ये events पे आपने क्लिक करना है, next ये interface आपके सामने आएगा, अब आपके case में हो सकता है कि आपने already कोई pixel ना बनागे रहेगा हो, मैंने already एक बनाया हुआ, ये चेकर हूँ सामाहिंतियाज pixel के नाम से है, मैं आपको show भी करवा देता हूँ, इधर website पे connect data source का ये बटन है ना, इसके उपर आपने क्लिक कर लेना है, आपके सामने ये एक छोटी से window आजाएगी, अब तीन option पूश्या है, web, app या offline, आपने इधर web करना है, क्योंकि हम अपनी website के लिए pixel बना रहे हैं, अगर आपकी कोई application है, या कोई offline आप काम कर रहे हो, तो इसको हमने अपनी Shopify store के साथ connect भी किया था, इसको मैं इधर से URL को कर लेता हूं, copy, और copy करने के बाद हम दुबारा आजेंगे इधर वापिस, और इधर आकर मैं अपनी जो है, paste कर देता हूं, link को, इस तरीके से आप लोग ने प्रोपर URL अपनी website का दे देना है, उसके बाद आप manually setup के साथ भी जा सकता हूं, मैं आपको आज manually setup करके बताने वाला हूं, आपने इस पर click करना है, और इसको simple से next कर लेना है, अच्छा next आप से ये तीन option पूछेगा, TikTok pixel प्लस event, TikTok pixel है और event API है, तो आप लोग ने पहला जो recommended है, आप लोग ने इसको set कर लेना है, और इसक simple से next कर लेना है, अब next करोगे ये आप से create pixel, pixel create करने को बोल है, आप किस नाम पर pixel जो है, वो create करना चाहरे हो, तो हम अपनी website का नाम ही इधर enter कर देते हैं, आप किसी भी नाम पर जो है अपना pixel जो है, वो create कर से जरूरी नहीं है, आपके अपनी website ही हो, उसके पाद आपने simple create के उपर click करना है, अब pixel create हमारा हो चुके है, अब ये हमें बोल रहा है कि copy base code, ये नीची इसनी जो हमें code दिया होना है, ये कह रहा है, इस code को copy करो, और copy करने के बाद जाके अपने header में paste करो, ये नीचे बता भी रहा है, आपको instruction उसने full दी ही है, कि add code to your website header, आपने अपन इस पर click करके edit code के उपर चले जाना है, अब ये आपके सामने सारा का सारा backend खुल गया है, आपके Shopify store का coding वाला section आ गया है, आपने theme.liquid, ये आपको इदर दूसरी ये तीसी नमबर पर मिलेगा, इसके उपर आपने click कर लेना है, और click करने के बाद ये जो header लिखा हुआ है, header ये tag है, इसके नीचे आप लोग ने paste कर देना है, अपने code को, इस तरीके से इधर मैं control V कर लेता हूँ, ये हमारा code जो है, इधर से लेकर इतना TikTok का pixel code ये लिखा है, ये मैंने paste कर दिया है, इसको आप लोग ने simple से इधर से save पे click मानना है, और इस code को save कर लेना है, अच्छा इधर अब भी काम खतम नहीं हो, आप लोग ने इधर से exit मारके वापस आना है, उसके बाद आपने setting के उपर click करना है, चेक आउड में आ जाना है, उसके बाद आप लोग ने नीचे scroll करना है, इधर आपको एक option मिलेगा है, additional script का, इधर भी आप लोग ने same code copy किया था ना, इसको आप लोग ने paste कर देना है, और इधर से आपने save पर click करके इसको save कर लेना है, setting हमारी ये भी save होगी है, इसको आप मैं इसको cancel कर देता हूँ, अब दुबार आ जाते हैं, वापिस से इस अपने page के उपर जिधर से हम वापिस गये थे, नीचे scroll करना है, हमारा code भी paste हो add to chrome पे click करना है, और इस extension को add पे click करके अपने chrome browser में, कोई भी browser होगा आपका उसमें आपने install कर लेना है, अब ये हमारी install होगी, अच्छा install होगी, उसके बाद आप लोग ने इसके उपर click करना है, और इसको आप लोग ने पिन कर लेना है, ताके उसको idea हो जाए कि हमने ये install कर लिया है, अपनी याधानी के लिए, अच्छा, अब वापिस आ जाएंगे दुबारा से, इसको आपने next, अब simple करना है, अब next करोगे, इदर आपको एक option मिला है, enable automatic advance matching का, आपने इसको लाजमी से on कर लेना है, मैं दुबारा बोलों, इसको आपने लाजमी on करना है, उस उस पर interface थोड़ा सा change था, अभी चीज़े थोड़ी सी update हुई है, change हुई है, तो आप लोग ने इसको लाजमी से अच्छे से customize कर लेना है, अच्छा, अब इसको मैं इदर से simple से next करता हूँ, और next करने के बाद ये पूछा है, use event builder to setup, तो हम करेंगे launch event builder पे click करेंगे, अब इसने मुझे next page पे redirect किया, और ये event builder जो है, वो setup होना start हो गया है, अब ये चेक करेंगे, हमें setup करने का बोल रहा है, आप क्या करेंगे, add event के ओपर आपने click करना है, इतर से simple से, अच्छा, इधर हमारे पास दो option आ रहे हैं, पहला है button click का, दूसर है URL visit का, अब मैं आपको सम specific button के ओपर click करेंगा, then ही आपका ये जो event है, वो track होगा, तो हम इसके साथ नहीं जाएंगे, मैं चाहरा हूँ के मेरा customer मेरी website पर बस आजे, एक specific URL के ओपर land हो जाए, जैसा के view content का हम event create करेंगे, पहला हम total 3 events create करने वाले हैं, तो हमारे जो event है, वो 40 तोर पर URL के through track हो, तो आ अपने events को जो select करना है, total हम 3 events बनाने वाले हैं, आप लोगोंने जैसे मैं बना रहूँ, same as it is, आपने बनाने हैं, और पीछे जो science लग रही है, वो भी मैं आपको समझाऊंगा, अब बाकियों की तरह मैं आपको ये नहीं बोलूँगा, कि आप direct as it is, छापा मार दो, आपन पीछे URL पे आके आपने इधर इंटर करना है, slash products, अब इसके पीछे science के है, ये मैंने क्यों slash products लिखा है, ये मैं आपको समझा देता हूँ, इसका मतलब ये है, कि कोई भी बन्दा मेरी website पे आया, उसने मेरी कोई भी product open की, तो then मैं चाहरा हूँ कि मेरे पास एक event track हो, view content का, चले मैं आपको एक practically example दे के समझाता हूँ, अच्छे तर मैंने दराज की ओफिशन website open कर लिए, जस्ट आप लोग को समझाने के लिए, अब मान के चलना है कि आप लोगों की ये website है, आपका Shopify store है, कोई भी हो सकता है, तो इधर से मैं इधर कोई भी एक random product को open कर लेता हूँ, जैसे ये men's shirt है, इसको मैं open करके आपको दिखाता हूँ, जिसको मैं आपको समझाने वाला हूँ, कि ये events काम कैसे करते हैं, इनके पीछे science क्या लग रही है, अब देखो मैंने कोई भी इधर से दराज पे आगे product open की है ना, उपर आप लोग URL में चेक करोगे, daraas.pk slash product show हो नहीं है, आप लोग ने उपर URL देखना है कि आपके website के फोरण बाद क्या चीज़ आ रही है, वो चीज़ आप लोग ने जाकर इधर paste कर देनी है, simple सी science है, और कोई इस तरह की चीज़ नहीं है, आप लोग को लोग misguide करते हैं, पता नहीं क्या क्या बोल देते हैं, आप अ क्योंकि मेरा ये दुबाई का स्टोर है, उसके बाद आप लोगने simple से confirm पर क्लिक करना है, अब मैं इसको confirm किया है, अब मेरा event एक बन गया, अब मैं add event पर दुबारा क्लिक करूँगा, और दुबारा से मैं अपना दूसरा event अब add करूँगा, अब दुबारा से मैं URL लगूँगा slash checkouts, अब इसके पीछे की science क्या है, वो भी मैं आपको समझाता हूँ, अब दुबारा से हैं हम लोग दराज के उपर, अब इदर कोई भी बन्दा है, लेट से ये आपका इशोभी फैस्टो हो रहा है, अब उसने ये portrait open कर ली, उसके बाद वो क्या करेगा, buy now क के उपर क्लिक करेगा, so next इसने मुझे इस page के उपर redirect कर दिया है, अब simple से आप लोग ने उपर देखने है, URL के उपर, अब इन दराज वालों ने क्या किया है, अपना customized URL बनाया हुआ है, checkout.dras.pk slash shipping का, आप लोग ने अपने case में देखने हैं कि आपकी website का URL इदर आएगा, ये चीज़ देखने को मिलती है, आपको Shopify store के उपर, again से don't include पे मैं क्लिक करूँगा, और इसको मैं confirm कर दूँगा, अब event builder में हमारे दो events बनके है, add event के उपर मैं दुबारा जाओंगा, और उसके बाद मैं क्या करूँगा, URL विजट पे दुबारा जाके next पे click मारूँगा अब setup event में मैं अपना तीसा event जो create करने वाला हूँ, वो है place and order का, आप लोग place and order भी कर सकते हो, या इसके इलावा आप लोग को एक और इधर option मिलता है, वो है complete payments का, आप लोग इसको भी use कर सकते हो, दोनों का same ही काम है, तो complete payments पे मैं click करूँगा, और slash मैं लिख दूँगा यह check करो, आपको नीचे यह recommend भी कर रहा है, thank you, तो आप लोग इसको इस तरीके से लिख सकते हो, मैं लिखूँगा slash thank underscore you, तो इस तरीके से आप लोग इन इसको confirm कर लेना है, अब इसको मैं finish setup पे click करूँगा, और इसको मैं करूँगा exit now, यह back to edit पे भी हम जा सकते हैं, लेक कुछ हम लोग ने कर लिया है, अब इस पे आपको क्या बोल रहा है, option one कर रहा है, कि आप लोग अपने events को directly test भी कर सकते हो, जाके कि आपका जो pixel है, वो सही से काम कर रहा है, या नहीं कर रहा है, आप इस पे जाके check भी कर सकते हो, और second number पे आपको option कर रहा है, कि आपने जो API वगारा है, और generate access code है, यह सारी चीज़े आ रही है, simple से आप लोग ने इसको next कर देना है, और इसको go to test event पे जाना है, जागे testing कर लो, otherwise finish हम लोग इसको करेंगे, और हमारा जो है pixel वो create हो जाएगा, so guys, इसने हमें इस page के उपर redirect कर दे है, और इधर आप लोग देखो, इम आपने events create की हुए है, sorry, जितने भी pixel आप लोग ने बना के रहके हुए है, हमने दो pixel बनाए है, उसामाइम जास का, यह मेरे पहले वाला pixel है, और यह हम लोग ने अभी create किया है, यह हमारा add account, मैंने इधर open कर लिया है, दुबारा से, इधर campaign पे आते हैं, और आप अपनी campaign को run कैसे करना है, अपनी add चलानी कैसे है, हम लोग ने वो सीख लेते हैं, तो campaign run करने के लिए, आप लोग ने इधर create के ओपर click करना है, next year window आपके सामने आदेगी, आप पहले नमर पर यह advertising objective पूशेंग, आप से पूशें कि आप add चला क्यों रहे हो, आपके add चलाने का मकसद क नहीं है, मतलब आपको कोई property का का में इस तरह कोई business है, तो आप leads generate कर सकते हो, यह website conversion, अब हमारा जो काम है, वो website conversion का है, मुझे अपनी website पर sales लेके आनी है, order generate करने है, तो मैं इसको click करूँगा, आपने जो भी इनमे से आपने करना है, आपने इधर से पहले objective अपना select करना ह अचा उसके बाद setting में आजे campaign का नाम पूछे हैं, पहले नमर पर आपने campaign का नाम कुछ भी रख देना है, मैं इधर लिख देता हूँ testing, और next उसके बाद आपके पास तीन options मिलते है, create split test का, यह testing होती है, आप लोग इसको starting पर मैं recommend करूँगा ना use करना, क्योंकि यह आगे different अपने ads creative को at a same campaign पे test कर सकते हैं, अब मान की चलते हैं, आप एक product, कोई भी product है, उसकी ads लाने लगे हो, अब उस product के आपने तीन creative बनागे रखे हैं, मतलब तीन different ads बनागे रखे ही हैं, आप CBO पे आओगे, इसको आप लोग ओन कर लोगे इधर से, ओन करने के बाद अपन divide कर देगा, और जो अच्छा perform करेगी, आपकी ad, जो creative आपका अच्छा perform करेगा, यह उसको जारा budget देदेगा, जो थोड़ा कम perform करेगा, वो उसको उसको उससे कम budget देदेगा, और जो सबसे low perform करेगी, आपकी ad, वो उसको सबसे कम budget देगा, तो इसको हम CBO कहते हैं, यह थोड नीचे आपको एक set campaign budget आ रहा है आप इदर से भी set up कर सकते हो लेकिन अभी आपने जैसे कुछ नी छेड़ना आपने continue पर click कर देना है next आपके पास second step पा जाता है add group का अब add group पे आप लोग क्या करते है अपनी सारी सारी targeting करते हो कि आपने किस age group को दिखाना है ladies को दिखाना है उसके लावा सारी किस जगा पे किस location को टारेट करना है यह सारी चीज़े second level पे हम लोग सारी discuss करते हैं अब पहले पर add group का नाम आप लोग कुछ भी रख सकते हो अच्छे next आता है optimization location इदर से आप लोग ने website ही select करना है अब website में दो नीचे option आ रहे है पहला data connection का data connection का मतलब होता है pixel आप लोग को जितने भी आप लोग ने pixel बना गे रखे होंगे वो इदर show होंगे अब देखो मेरे दो पिक्जल है एक उसामाई इम्तियाज वाला एक इम्तियाज एमरेट वाला जो हम लोग ने अभी बनाया है अब आप लोग ने को बराना नहीं है यह जो लिखा ह लेनी अच्छा इसके उपर मैं क्लिक करता हूं मैं इम्तियाज एमरेट वाला अपना पिक्जल स्लेक्ट कर लेता हूं अप्टिमाइजेशन इवंट में आकर आप लोग ने हम लोग ने जो तीन इवंट्स बनाये थे ना व्यू कॉंटेंट का इनिशियेट चेक आउट का ये आपके सामने अब शो हो गए है आप लोग ने इदर से हमेशा कंप्लीट पेमट वाला स्लेक्ट करना है और उसके बाद नीचे आप लोग ने इसको स्किप मार देना है टिक टोक इंस्टेंड पेज़ को placements push है, placements automatic पे रखनी है यह आप खुद select करना चाहरो तो मैं आपको recommend करूँगा आप इधर से खुद select करो और इधर से आपके आपके पास तीन placements आती है, tiktok है, global है और pangle है, आप लोग global और pangle, यह दोनों को आप लोग ने अगर आप यह सारी चीज़े on रखना चाहरे हो, तो on रख लो otherwise मैं आपको recommend करूँगा आप इसको off ही रखो क्योंकि आगे जलकर यह यह भी आपको scenario देखने को मिलेगा कुछ लोग जो आपके competitors हैं या जो आपको market में आगे नहीं देखना चाहरे वो bad comments करेंगे, reviews अच्छे नहीं देंगे, तो देन आपके जो add है, वो disable भी हो सकती है आपके add account पर काफी ज़दा impact पड़ेगा और हो सकता है कि आपका add account जब वो disable कर दिया जाए तो आप लोग ने इन चीज़ों का बंद ही रखना है, अच्छे उसके बार targeting आजाती है, targeting में आपसे पहले number पे saved audience का एक optional है इस पे आप लोग अपनी audience को save भी कर सकते हो, जैसे कि अभी ये जो मैं campaign run कर रहा हूँ ना, ये सारी की सारी मैं save कर सकता हूँ एक बार ही बार बार ये सारी चीज़ें जो है वो perform करने की जुरूत नहीं है, तो ये optional है, अभी इसके लिए मैं इसको skip मा रहा हूँ, demographic में आगे आपने location अपनी स्रेक्ट करनी होती है, कि किस जगह पे आप दिखाना चाहरो, अब इधर ये मेरा जो account है, ये UAE का है, इसको मैं अगर म मलेशिया, मरोको है, कतर है, सौधिय अरेबिया है, मैं सौधिय अरेबिया में भी इस ad account को use करके ad चला सकता हूँ, साउथ-परिका में चला सकता हूँ, सौध-कॉरिया में चलानी है, थाइलेंड में चलानी है, तुर्की में चलानी है, अभी के लिए मैं UAE, United Arab Emirates को ही select करत इसके बाद आप लोग इसमें भी नेरो टारिटिंग कर सकते हो कैसे करनी है आप ये डॉप डाउन शो रहा है इसके ओपर क्लिक करो क्लिक करने के बाद नीचे आपको यूए ए में सारी के सारी लोकेशन शो जाएंगी जैसे के अबुदाभी है अजमान है दुबई है उसके सारी की सारी लोकेशन शो रही है आप लोग ने जिदर भी दिखानी है अपनी एड आप उसको स्रेट करो जैसे के मैं सिर्फ इन मतलब की लोकेशन में एड शो करवाना चारा हूँ अबुदाभी अजमान दुबई और फुजरा कर लेते हैं इसको मैं अंस्रेट कर देता सिर्फ इन ही जगापे मैं एड दिखानी है तो इसको मैं साइट टेक लिए करूँगा तो हमारी जो है लोकेशन इदर से स्लेक्ट होगी है आप स्पेसिफिकली अपनी मर्जी से दिखा सकते हो के मैंने एड चिलानी किदर है अच्छा उसके बाद एज है आप लोग ने दे लिए होगा अपनी पॉर्डट के साब से आप लोग ने इदर से एज स्लेक्ट कर लेनी है अच्छा जेंडर है जेंडर आप लोग ने देखना है कि आपके पॉर्डट यह है वो फीमेल्स के लिए है मेल्स के लिए है या दोनों के लिए है अगर दोनों के लिए है तो आल पर स्थेग्लएट करणा है कि आप लिए नोगों को अपनी एड दिखानी है और किन लोगों को नहीं दिखानी है वो इक्सक्लूड में जिर लोगों को नहीं वो स्लेक्ट करोगे अच्छा उसके बाद नीचे आप लोग को एप्शन मिलता है इंट्रस्ट एंड बिहेवियर का आप लोग इतर से इंट्रस्ट को टार्ट कर सकते हो लैट्स है कि आपकी कोई ऐसी प्रोडट है जिसका आप लोग को आईडिया है कि यार मेरी एक ये प्रो मेरी ये जो एड है कि उन लोगों को दिखाएगा जिनका इंट्रस्ट ब्यूटी एंड पर्सनल केर्स में है आप इसके लावा और भी नेरो टार्गेटिंग कर सकते हो इसका मतलब यह नहीं है इदर से आप लोग डॉप डॉप डॉन करो इसमें ये चेक करो औरल के रहे है आप लोगों कोछ लग रहा है कि इदर से मुझे नहीं मिर रहा है तो आप लोग इदर से सर्च बार पर क्लिक करो और उसके बाद ये नेरो टार्गेटिंग हो जाती है आप लोग इसको रखना चाहो तो आपको इसमें रिजर्ट्स अच्छे मिलेंगे लेकिन थोड़ी रि आपन ही रखूंगा उसके बाद मैं नीचे आता हूँ बजट के उपर आप लोग ने अपनी केमपेइन को बजट कितना देना है अब इदर टोटल आप लोग बजट जितना भी देना चाहरे हो डेली का इदर आप लोग स्ट्रेट करोगे डेली यह आप लोग लाइफ टाइम के लिए रखना चाहरो मैं डेली पे ही स्ट्रेट करता हूँ इसका आप लोग ने बजट दे देना है लैट से के हंडर्ड दरहम का आप लोग बजट करने है उसके पास स्केजूल करना है आपने कितनी देर से कितनी देर तक चलानी है आड वो आप स्केजूल कर सकते हो यो नहीं रख रहा मैं जा रहा हूँ कि जैसे यह एड जो है मैं रन करूँ फॉरी तोर पर चल जाए तो इसको मैं पहले भी रखूँगा उसके बाद ऑप्टिमाजेशन गोल जो है ना यह आपनों कनवर्जिन ही रखना है उसके बाद नीचे कोई चीज नहीं छेंड़नी continue पर click कर देना है आपने फाइनल इधर हम लोग अपने last step के तरफ पहुंच चुके हैं इधर हम लोग ने अपनी जो एड चलानी होती है जो creative चलाना होता है उसकी detail देनी होती है और अपनी website का URL देना होता है ताकि हमारा जो customer है हमारी website पर भी जा के पहुंच जाए आप नि कर लो मैं दुबारा से testing मी ही रख देता हूँ अच्छा उसके बाद नीचे scroll करना है आप लोग ने जैसे connect account कर लेना है अपना मैंने आपको बताया था ना यह जैसे setting में जाकर आपने इधर profile पर click करके user setting में जाकर अपना tiktok account जो यह connect कर लेना है अब भी तक मैंने नहीं कि एरजोल एड़ चलानी है तो टिक टोक पर mostly मैं आपको recommend करूंगा आपने single video add ही चलानी है क्योंकि प्लैटफार्म वीडियो प्लैटफार्म है तो उदर videos ही ज्यादा चलती है अच्छा उसके बाद आप से यह इधर आपको यह option यह वो visible तब ही होगा जब आप लोग अपना काल to action बटन आता है यह most important चीज है इधर यह जो भी लिखा हुआ आप लोग ने इसको इधर से cancel करते हैं cancel करने के बाद इधर से आप लोग ने drop down करके shop now पे click करना है अच्छा यह जो काल to action बटन होटान है इसका बहुत impact पड़ता है आपकी add के उपर आपके customer के उपर shopping का मत call to action बटन रखना होता है हम लोग अपनी conversion add कर रहे हैं तो इस वजह से मैंने shop now रख दिया है उसके बाद नीचे आप लोगोंने क्या करना है अपने destination पर आके इधर से अपनी website का URL दे देना है काफी ज़या लोग इधर गलती करते हैं वो डिरेट अपनी homepage का link का आपके उठा मेरा जो customer है वो सही जगह पर land हो रहा है के नहीं हो रहा है अचा इधर कब दे लोग बर आ जाते हैं यह yellow color का icon है इसका मतलब क्या है इसका मतलब यह है कि in the last seven days no optimization event received add your URL मतलब के last 7 दिनों में हमने कोई भी add नहीं चलाई वो यह बोल रहा है तो आप लोगोंने इसकी attention नहीं नहीं इसको ignore मारो simple publish पे click करोगे आपकी जो campaign है वो थोड़ी देर के लिए review में जाएगी टिक टोक उसको check करेगा और उसके बाद वो आपकी add या वो live हो जाएगी तो यह तरीका कार था add run करने का यह simple तरीका मैंने आपको बता दिया है बाकी advance चीज़े आप लोगे मेरे चैनल पर जाके सीख सकते हो कि advance targeting कैसे करते हैं advance में चीज़े कैसे चलती हैं तो इस तरीके से simple से आप लोगो idea हो गया है कि आपने tiktok add चलानी कैसे है अच्छी लगी होगी वीडियो को like लाजमी करके जाना जो अभी तक वीडियो के साथ जुड़ा हुआ है ना तो like लाजमी कर देना चैनल को subscribe कर लो साथ notification bell लाजमी होने करना ताकि आपको next future में वीडियो के notification मिलते रहे अच्छा मिलते हैं अपनी next lecture में आज कर इतना ही अला आपी